ना इधर ना उधर सीधे मुद्धे पर नज़र क्या है आज के खबर आप देखना शुरू कर चुके हैं न्यूज 18 पुनीत के साथ तो UPSC में लेटरल एंट्री को लेकर अब इस्तिती साफ हो चुकी है और अब खबर यह है कि लेटरल एंट्री नहीं की जाएगी दरसल लेटरल एंट्री को लेकर कॉंग्रेस अपना विरोध पहले ही जदा चुकी है राहूल गांदी ने भी इसका विरोध किया था लेकिन अब यह कहा जा रहा है कि प्रधान मंत्री मोदी के कहने पर यह फैसला बदल दिया गया बाखायदा इसे लेकर केंद्री मंत्री जितेंद्र सिंग ने UPSC के चेर्मेन को लिख दिया है और कहा है कि इसे लेकर जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसे रद किया जाए इसके बाद अब इस नोटिफिकेशन को रद भी कर दिया गया है आपको बता दें कि UPSC की तरफ से B.T. 17 अगस को ही लेटरल एंट्री भर्ती के लिए 45 पदों पर वेकेंसी निकाली गई थी हाला कि इससे पहले इस वेकेंसी का राहुल गांधी ने भी विरोध किया था राहुल गांधी ने कहा था कि लेटरल एंट्री के जरिये कुले आम, SC, ST और OBC वर्ग का हक चीना जा रहा है मोधी सरकार RSS वालों को लोग सेवकों में भरती कर रही है इसके बाद राहुल गांधी को जवाब देते हुए कानून मंतरी अर्जुनाव मेंगवाल की तरफ चका गया था कि पूर्व बीम मनमोहन सिंग को लेटरल एंट्री के जरिये ही 1976 में Finance Secretary मोंटेक सिंग एलिवालिया को भी योजना अयोका उपाध्यक्ष और सोन्या गांधी को National Advisory Council याने की NAC का चीफ बनाया गया था इसी लेटरल एंट्री के जरिये अब इसके शुरुआत कॉंग्रेस नहीं करने का काम किया था और अब प्रधान मंतरी मोधी ने UPSC को नियम बनाने का अधिकार देकर लेटरल एंट्री सिस्टम को एक सिस्टमाइज करने का काम किया व्यवस्थित करने का काम किया पहले की सरकारों में लेटरल एंट्री फॉर्मल सिस्टम हुआ नहीं करता था अब ये ऐसा होगा खड़के निकाया है कि कॉंग्रिस ने बीज़पी के आरक्षण छीनने के मनसूबों पर पानी फिरने का काम किया है उन्होंने ट्वीट किया केंद्र सरकार के लेटरल एंट्री नोटिफिकेशन को रद्ध करने के फैसले पर कॉंग्रिस अध्यक्ष मलिका आरचुन खड़के कह रहे हैं लिख रहे हैं सोशल मीडिया एक्सपर कि हमारे दलित आदिवासी पिछड़े और कमजोर वर्ग के सामजिक नियाय के लिए कॉंग्रिस पार्टी की लड़ाई जो लड़ी गई इसकी वज़े से बीज़ेपी के आरक्षण छीनने के मनसूबों पर पानी फिर गया है लेटरल एंटरी पर मोधी सरकार की ये चिठी ये दर्शा रही है कि ताना शाही सत्ता के एहिंकार को समिधान की ताकत हरा सकती है वैसे आपको बता दें कि से पहले अर्जुन राम में एकबाल ने ये आरोप लगाया था कि प्रधान मंत्री रहते हुए जवाहरलाल नहरु ने भी 1961 में और राजीव गांधी ने विपक्ष का नेता रहते हुए लोगसभा में OBC आरक्षण का विरोध किया था लेटरल एंटरी अभी के लिए खुली है सभी वर्ग के लोग इसमें अपलाय करते हैं उनका ये भी दावा था कि हम आरक्षण खत्म कर रही हैं जबकि आप भरती कर रहे थे जब उस वक्त तो आप क्या कर रहे थे खानूर मंत्री ने ये भी का कि अचानक राहूल गांधी का OBC के प्रती प्रेम सामने आया है और वे सुप्रीम माफ की जगा वे SCST और OBC के चात्रों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं राउल गांधी जूट पहला रहे हैं और लोगों को गुमराह कर रहे हैं बार बार सरकारी आरूप लगा रही है और UBC जैसे संस्थानों की छवी को खराब करने की कोशिश राउल गांधी की तरह की जारी है ये केंद्री मंत्री अर्जुनाम में एकबाल ने कहा वैसे आपको बदा दें कि सरकार में शामिल के इंद्री मंत्री चिराग पास्वान भी इसी लेटरल एंट्री का खुल कर विरूद कर चुके है चिराग पास्वान ने तो लेटरल एंट्री भरती पर प्रक्रिया पर ही सवाल उठा दिया था पारक्षन को ध्यान में नहीं रखा गया है, रिजर्विशन को ध्यान में नहीं रखा गया है, और इसलिए उन्होंने कहा था कि मैं और मेरी पार्टी से सहमत नहीं है, लेटरल एंट्री का मतलब क्या होता है, बिना एक्जाम के सीधी भरती इसका मतलब होता है, सरगार के मंत्रालेवों में Joint Secretary, Director और Deputy Secretary की Post पर भरती Lateral Entry से की जाती रही है UPSC में Lateral Entry की शुरुवात साल 2018 में हुई थी और इसमें Joint Secretary Level की Post के लिए करीब 6,077 अप्लिकेशन आये थी UPSC की सेलेक्शन प्रोसेस के बाद 2019 में अलग-अलग मंत्रालेवों और विफागों में नो नियुक्तियाम ही की गई थी लेकिन अब चूंकि UPSC को ये पत्र लिखकर नोटिफिकेशन जो जारी किया गया था उसे रद करने की बात कह दी गई है रद कर भी दिया गया है तो इस मामले पर अब सियासत और जोर पकंड सकती है ऐसा लगता है क्योंकि एक तरफ कांग्रिस जाहिर तोर पर इसे अपनी काम्याबी बताएगी या अपनी जीत बताएगी जबकि ये पहले से कह दिया गया है कि ये हम रद कर रहे हैं लेकिन प्रधान मंत्री के द्वारा प्रधान मंत्री के पहल पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के पहल पर इसे रद करने के लिए हमने आपको कहा है UPC के चैर्मेन को तो आप देखना होगा कि इस मामले पर सियासत और कैसे परवान चरती है, राहूल गांधी की तरफ से क्या कुछ इस मामले में कहा जाता है, क्योंकि दूसरी तरफ मलिकारचन खड़के जो हैं कॉंग्रेस के अध्याक्ष हैं, राज्टी अध्याक्ष और उन्होंने तो ये इ जवाब सरकार के तरफ से इस मामले में दिया जाता है,